जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का जो सेशन देख रहे हैं दोस्तों, यह बीएसएससी बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का है। यह volume 2 है दोस्तों, rukmini parkashan का volume 2। Volume 1 आप लोगों ने बना चुके होंगे, नहीं बनाए हैं तो इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा, volume 2 का भी प्रोवाइड करा दूंगा पहले सेशन कंप्लीट होने के बाद। इसमें, इसमें जो है test series with discussion है, जिसमें टोटल सेट्स होने वाले हैं 20, है ना, 20 सेट्स होने वाले। इसका फिक्स प्राइस है, सब जगह उपलब्ध है, 220 में दोस्तों मिलेगा आपको theplatform का। तो इसमें हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला सेट से। इसमें पहला सेट आइए देखते हैं हम लोग क्या आता है। पहला क्या है कि ग्रेनाइट चट्टानें किस प्रकार की चट्टानें होती है ना, इसके बारे में हम लोग फुल डिटेल्स जानते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है कि ग्रेनाइट चट्टानें किस प्रकार की चट्टानें होती हैं, यह कैसी चट्टानें होती हैं? यह होती है आग्नेय चट्टानें, है ना। तो राइट आंसर इसका बी है, आग्नेय चट्टानें होती है ग्रेनाइट वाली। अगला देखिए, सुंदरबन का डेल्टा निम्नलिखित में से किन नदियों को द्वारा, किन नदी के द्वारा निर्मित होती है? सुंदरबन डेल्टा जो है कौन से नदी के द्वारा बनती है? यह पश्चिम बंगाल में है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी से बनती है। राइट आंसर इसका भी बी है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह बताता है कि भारतीय नागरिक को किसी भी रेस्टोरेंट या फिर सड़क या सार्वजनिक स्थान का उपयोग करने का अधिकार है? यानी किसी भी रेस्टोरेंट या सड़क या सार्वजनिक स्थान का उपयोग करने का सभी को अधिकार है। यह किस आर्टिकल में कहा गया है? आर्टिकल 15 के 2 में कहा गया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन देशों के समूह में भूमध्य रेखा गुजरती है? कौन कौन देश है वो जो गुजरती है? कोलंबिया, केन्या और इंडोनेशिया, है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? आसियान का सदस्य देश कौन नहीं है? बांग्लादेश नहीं है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आसियान में कुल देशों की संख्या कितना है दोस्तों? 10 है, ठीक है। अभी वर्तमान में 11 हो गया। ग्यारहवां जो जीरा जुड़ा है वो कौन है? तिमोर लिस्ते जुड़ा हुआ है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पे पड़ता है दोस्तों, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसका फुल फॉर्म होता है association of South East Asia nation होता है, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, मैकमोहन रेखा भारत तथा किस देश के बीच में सीमा रेखा है? मैकमोहन जो है भारत और चीन के बीच में है, तो राइट आंसर इसका डी है।
आंग सान सू की जो एल, जो एन एल डी की नेत्री हैं, यह किस देश से संबंधित रखते हैं? यह किस देश से है संबंधित दोस्तों? यह जो है म्यांमार से है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। एडमिरल कप किस खेल से संबंधित है? एडमिरल कप बता दें आपको, नौका दौड़ से संबंधित है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। विश्व कप 2023 के दौरान यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत के लिए भारत की यात्रा पर आए इंग्लैंड के पूर्व कप्तान डेविड बेकहम किस खेल से संबंधित है? पहले तो जानिए दोस्तों, यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत कौन है वर्तमान में? तो वर्तमान में अभी सचिन तेंदुलकर है ना। कौन है दोस्तों? सचिन तेंदुलकर वर्तमान में अभी सद्भाव यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत हैं। और यहाँ से जो इंग्लैंड के पूर्व कप्तान डेविड बेकहम आए हैं, यह किस खेल से संबंधित है? तो यह जो थे दोस्तों फुटबॉल के पूर्व कप्तान रहे हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से शंघाई सहयोग संगठन का एक सदस्य देश कौन सा है? शंघाई सहयोग संगठन का कौन सा देश है? ईरान है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। वाई एम अ हिंदू पुस्तक के लेखक कौन है? वाई I am a Hindu पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? पुस्तक के लेखक है शशि थरूर। तो राइट आंसर डी है। पेरू की राजधानी कहाँ है? तो पेरू का राजधानी कहाँ है? लीमा है, है ना। इजराइल देश की मुद्रा क्या है? न्यू सेकेल है। न्यू सेकेल इजराइल देश की मुद्रा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस खिलाड़ी को प्रथम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया था? विश्वनाथन आनंद को प्रदान किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। अब इसका नाम बदल, बदला गया, बदला जा चुका है दोस्तों। अब इसका नाम क्या रखा गया है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को बदल दिया जा चुका है। अगला देखिए, भूमि के ऊपर भाग में गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान में क्रमिक वृद्धि की दर लगभग कितना प्रति किलोमीटर होता है? 35 डिग्री प्रति किलोमीटर होता है। राइट ऑप्शन बी है। अगला देखिए, एक परीक्षा में बावन के औसत से, यह दोस्तों मैथ है, कहिएगा तो इसका मैथ्स का भी अलग से मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। हम लोग जीके सिर्फ और जीके जीएस को एनालाइज करते हैं और पढ़ते हैं बस, ठीक है ना। सारे मैथ्स ही हैं, सब मैथ्स है दोस्तों। अभी इसको आप सॉल्व कर सकते हैं पॉज करके, और अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा कि आपका स्कोर क्या रहा है। अगला देखिए, पहचानिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, है ना। कौन सा कथन सही है इसके बारे में बताना है आपको। तो देखिए, पहला क्या है कि Hindustan copper limited H C L को 9 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को निगमित किया गया था, बिल्कुल किया गया था। खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स राजस्थान में है, हाँ बिल्कुल है। मिनरल एक्सप्लोरेशन कंस्ट्रेंसी लिमिटेड का मुख्यालय जयपुर में है, नहीं, यानी कि राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, एक और दो सही है, तो यह किसमें दोस्तों, ये डी में है ना, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। अगला देखिए, भारत में राष्ट्रीय निवेश कोष के संबंध में निम्नलिखित कौन सा कथन सही है? पहला देखिए क्या है, इसे 2005 में बनाया गया था। दूसरा, इसकी वार्षिक आय 75% का उपयोग स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार को प्रोत्साहित करने वाली योजनाओं में किया जाना था। इसे 2018 में भंग कर दिया गया। इसका राइट आंसर क्या है, केवल एक और दो है ना, तो राइट आंसर इसका एक और दो, इसे 2005 में बनाया गया था। इसकी वार्षिक आय के जो है 75% का उपयोग स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार को प्रोत्साहित करने के लिए योजनाओं में किया जाना था। अगला क्वेश्चन आते हैं, स्वास्थ्य के पहले स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के यदि पूछे तो यह कौन थे दोस्तों, लॉर्ड माउंटबेटन थे, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। वही पूछे स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो सी राजगोपालाचारी होंगे। ऐसे अभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सिख धर्म के पहले गुरु कौन थे? तो सिख धर्म के पहले गुरु कौन थे दोस्तों, श्री गुरु नानक देव जी थे, श्री गुरु नानक जी देव, राइट आंसर सी हो जाएगा ऑप्शन। और दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह थे, है ना। पांचवें अर्जुन देव थे। अगला ये पुरातात्विक स्थल जो है सुरकोटदा किस राज्य में है? सुरकोटदा जो है यह किस राज्य में स्थित है? गुजरात में है ना। सुरकोटदा किस राज्य में है? गुजरात में है। भारत का सिजदा, भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू किया था? भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू किया है? ग्यासुद्दीन बलबन, बलबन के द्वारा सिजदा प्रथा को शुरू किया था, सिजदा प्रथा शुरू किया गया था। कंडाली महोत्सव, कंडाली महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? कंडाली महोत्सव का उत्सव उत्तराखंड में किया जाता है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला आते हैं, नृत्य शैली चेरी की उत्पत्ति किस राज्य से हुई है? चेरी जो है यह किस राज्य की उत्पत्ति है दोस्तों? नृत्य शैली है किस राज्य का है? राजस्थान का है ना। तो राइट आंसर सी है इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्रिकेट विश्व कप 2023 में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? भले इंडिया हार गया है लेकिन सबसे ज़्यादा रन कौन बनाए दोस्तों? इंडिया के प्लेयर विराट कोहली।
अगला देखते हैं, हाल ही में प्रसिद्ध हिंदी लेखिका पुष्पा भारती को 2023 का कौन सा साहित्य सम्मान प्रदान किया गया है? कौन सा साहित्य सम्मान दिया गया है इनको? व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है, बिरला फाउंडेशन के द्वारा सम्मानित किया जाता है। अगला देखते हैं, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो हीरालाल समरिया थे, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला देखते हैं, कर्मचारी राज्य बीमा निगम इसमें से किसमें संबंध कर्मचारियों को चिकित्सा लाभ के संबंध सामाजिक सुरक्षा प्रदान नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बहुराष्ट्रीय निगम। रिक्वल करते हैं, कर्मचारी राज्य बीमा निगम इसमें से किससे संबंध कर्मचारियों को चिकित्सा लाभ के संबंध में सामाजिक सुरक्षा प्रदान नहीं करता है? बहुराष्ट्रीय निगम। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय गान पहली बार कब, मतलब किस वर्ष में गाया गया था? किस वर्ष में गाया गया था? 1911 में। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। माइकल ओ डायर की हत्या किस भारतीय क्रांतिकारी ने किया था? उधम सिंह किए थे। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? कब हुआ था दोस्तों? बाईस, उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। फिर आ गया मैथ दोस्तों, तो इसे आप लोग सॉल्व खुद कीजिएगा। अच्छा, इसका राइट आंसर बता देते हैं आपको, इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ होगा। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर ए होगा। इसका भी राइट आंसर आप फाइंड कर सकते हैं, इसका भी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी होगा फोर्टी सेवन का। माफ़ कीजिएगा, बचेगा यही ना बचेगा एन प्लस, सबको ऐड करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, टोटल फिफ्टीन आ जाएगा, प्लस सिक्स एन आएगा। टोटल ऐड करने पे इसमें कॉमन हो जाएगा मेरा थ्री और बाई सिक्स होगा क्योंकि टोटल जो नंबर है मेरा सिक्स है। थ्री कॉमन करेंगे, three n plus five by six हो जाएगा, थ्री टू जा, यानी कि क्या बच गया, three n plus two n plus five बचेगा दोस्तों, बाई टू बच जाएगा। तो यहाँ पे टू कॉमन करके इसको काट देंगे और n plus five by two बचेगा, राइट आंसर होगा मेरा। इसका राइट आंसर क्या होगा, फोर्टी एट का, फोर्टी एट का राइट आंसर होगा सिक्स। अगला देखते हैं, इसका भी आंसर जान लीजिए क्या होगा, फोर्टी नाइन का आंसर हो जाएगा डी होगा दोस्तों। सबको ऐड करना है बस सब्ट्रैक्ट करके। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, कौन बड़ा है छोटा है, ऐसे करके बताना है इसमें। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सॉल्व कीजिएगा तो। फिफ्टी वन का देखते हैं हम लोग, फिफ्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
फिफ्टी टू का देखिए क्या है दोस्तों, एक संख्या को पाँच से भाग देने पर शेष तीन बचते हैं, इस संख्या के वर्ग को पाँच से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा? शेषफल चार आएगा। यहाँ पे संख्या दिया हुआ है, एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, इसमें एक्स का वैल्यू क्या आएगा? माइनस एक आने वाला है। इसका वर्गमूल यानी इस चारों ऑप्शन में से किसी का स्क्वायर कीजिएगा तो इतना यदि आ गया तो समझिए इसमें से कोई इसका वर्गमूल है ना, तो इसमें से कौन सा वर्गमूल आने वाला है, इसका राइट आंसर हम आपको बता देते हैं, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसका स्क्वायर कीजिएगा तो इतना आपको मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ पे एक संख्या दिया हुआ है जिसमें विभाजित करने पे प्रत्येक इसका एलसीएम निकाल कर दोस्तों फाइंड कर सकते हैं। फिर अगला आ गया है रीजनिंग, रीजनिंग को भी हम लोग रहने देते हैं, कुछ देखते चलते, ठीक है। जैसे यहाँ पे सिक्स से फिफ्टी हुआ, यहाँ फिर इलेवन, यहाँ पे नेक्स्ट क्या होगा तो आप खुद फाइंड कर सकते हैं दोस्तों, ना। स्याही से लिखते हैं हम लोग तो दवा क्या करता है, दवा, दवा का क्या काम है दोस्तों, दवा का काम है उपचार करना है ना, तो राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। अगला देखिए, दलहन जो है उड़द है, मतलब उड़द एक दलहन फसल है, तो अनाज कौन सा होगा, अनाज चावल होगा, तो राइट आंसर सी है। ये श्रेणी दिया है यहाँ पे देखिए, फिफ ट्वेंटी फाइव के बाद थर्टी फोर, इसके बाद फिफ्टी टू, इसके बाद क्या आने वाला है ना, तो ये कैसे हुआ है यहाँ पे, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, एट्टी एट आएगा। जिस प्रकार सिलाई धागे से संबंधित है उसी प्रकार लेखन किस चीज़ से लिखेंगे हम लोग, कलम से थोड़ी ना, स्याही से लिखेंगे, स्याही रहेगा तब तो लिख पाएंगे ना, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इसका। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अठारह सौ सत्तावन में लखनऊ से कौन नेतृत्व किए थे? बेगम हजरत महल किए थे, है ना, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। काली मिट्टी मुख्यतः किस राज्य में पाई जाती है? काली मिट्टी कपास के लिए बहुत ही उपयोगी होती है, तो गुजरात, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा काली मिट्टी पाई जाती है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। अरल सागर कहाँ पे स्थित है? अरल सागर कहाँ पे स्थित है दोस्तों? अरल सागर जो है कहाँ पे स्थित है? कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में है, तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब आयोजित किया गया था? कब आयोजित किया गया था? 9 दिसंबर 1946 को पहली सभा आयोजित किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। यहाँ पे देखिए, डैश किसी भी विधेयक को धन विधेयक घोषित करने का निर्णय लेते हैं, तो कौन बताते हैं कि यह, यह विधेयक जो है धन विधेयक है? यह बताएंगे सिर्फ लोकसभा अध्यक्ष बताते हैं, क्योंकि राज्यसभा में मात्र चौदह दिन तक ही रुक सकता है धन विधेयक और चौदह दिन के बाद स्वतः ही पारित हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में फर्स्ट पार्ट द पोस्ट सबसे अधिक मत प्राप्त व्यक्ति को विजय का प्रावधान किस देश के संविधान से अंगीकृत किया गया था? ब्रिटेन से लिया गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, ब्रिटेन। बिहार में होम रूल लीग की अध्यक्ष कौन कर रहे थे? होम रूल लीग का अध्यक्ष बिहार में कौन किए थे? मौलाना मजहरुल हक किए, तो राइट आंसर ऑप्शन सी है।
अठारह सौ सत्तावन क्रांति में पटना के, पटना में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? पीर अली किए थे। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच है? भारत और चीन के बीच, जिसमें चीन उसको एक्सेप्ट नहीं करता है पंचशील समझौता को। अफीम युद्ध किन के बीच में लड़ा गया था? अफीम युद्ध दो बार लड़ा गया है दोस्तों। यह किसके किसके बीच में होता है? तो ब्रिटेन और चीन के बीच में हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। मानात किस देश की नई मुद्रा है? मानात जो है यह किस देश की नई मुद्रा है? अजरबैजान की नई मुद्रा है। तो राइट आंसर सी है। नुसंतारा किस देश की नई राजधानी है? यह पॉल्यूशन के कारण यह दूसरी राजधानी उसकी बन रहा है दोस्तों। यह किसका है? इंडोनेशिया के। नहीं तो इंडोनेशिया की राजधानी ऐसे जकार्ता है। निम्नलिखित में से कौन से कथन भारत के पड़ोसी देशों के संदर्भ में सही है? आइए कथन हम लोग देखते हैं पढ़ के। भारत ने 2022 में क्षयमान अर्थव्यवस्था को सहारा देने के लिए लगभग 4 बिलियन डॉलर के अनुदान से मालदीव को सहारा दिया है। श्रीलंका, भूटान और बांग्लादेश की तुलना में डॉलर के संदर्भ में भारत का सकल घरेलू उत्पाद सबसे अधिक रहा है। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल दो सही है ना। श्रीलंका, भूटान और बांग्लादेश की तुलना डॉलर में संदर्भ में भारत की सकल घरेलू जो जीडीपी है वो सबसे अधिक रही है। अगला देखते हैं, किस वर्ष को पहली बार ग्राम सभा वर्ष घोषित किया गया था? वर्ष 2009 को 2010 से। इसको क्या घोषित किया गया था? पहली बार ग्राम सभा घोषित वर्ष घोषित किया गया था। संविधान के निम्नलिखित संशोधन में से किसके अंतर्गत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायत की एक तिहाई सीट आरक्षित किया गया है? तो कैमा संविधान संशोधन में किया गया है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन में किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन सी है। अगला देखते हैं, फिर रीजनिंग आया दोस्तों। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। सबसे अलग छाटना था। इसमें ये सभी रोग विशेषज्ञ हैं लेकिन ये मनोचिकित्सक है, यानी राइट आंसर ये हो जाएगा। इसमें अक्षरों को जो वॉवेल है उसके आगे वाले, जो कॉन्सोनेंट है उसके पीछे वाले के रूप में बदल करके बताना है कि कितने इसमें नए स्वर यानी कितने वॉवेल हुए हैं, है ना। तो इसमें फाइंड करके बताना है दोस्तों कितने होंगे, मात्र एक आएगा इसमें, है ना। ये रिलेशनशिप से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसे भी पढ़ लीजिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? पति होगा, है ना। फिर आ गया रीजनिंग का ही दोस्तों क्वेश्चन। इसका राइट आंसर सिक्सटी होगा।
यदि सत्रह जनवरी 2004 को शनिवार था, दस अप्रैल 2013 को सप्ताह का कौन सा दिन था? कौन सा दिन होगा? बुधवार। फिर आया हमारा रीजनिंग ही आया दोस्तों, अभी भी कंटिन्यू रीजनिंग ही है। 82 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी होगा इसका। 83 का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? 83 का राइट आंसर सी होगा। 84 का राइट आंसर सी ही होगा। 85 का ए होगा। 86 का सी होगा। 87 का क्या होगा दोस्तों? देखिए यहाँ पे ये पी का वैल्यू होता है सिक्सटीन, ठीक है, इसका वैल्यू होता है चार और इसका वैल्यू होता है बारह, यानी इसको भी जोड़ेंगे तो हम लोग सिक्सटीन पाएंगे, और इसका तीन, इसका चार, सात और नौ कितना हो गया सोलह। फिर यहाँ पे बी दो होता है, इसका पाँच होता है, पाँच दो सात और इसका आठ, तो सात चौदह पंद्रह, यानी एक चाहिए इसमें, यानी कि ये ये वाला चाहिए डी राइट, तो राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। दिए गए पैटर्न में ध्यानपूर्वक देना है और आपको बताना है कि प्रश्न के चिन्ह पर क्या आने वाला है ना, तो इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिए, सेवन एट जा एट नाइन जा सेवेंटी टू और सिक्स टेन जा सिक्सटी, इसमें से माइनस करेंगे हमें क्या मिलेगा ट्वेल्व। सेम वही कीजिए, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और आ जाएगा सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, टू, यानी राइट आंसर सी हो जाएगा इसका, टू हो जाएगा। वेन आर एक का है, इसमें देखिए क्या है, महिलाओं, माताओं और नृत्य के बारे में गया है, तो ये कौन सा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, है ना, क्योंकि सभी माताएं जो हैं, सभी महिलाएं, सभी महिलाएं जो है माताएं बिल्कुल होंगी, और ये ज़रूरी नहीं है कि वो माताएं नृतक नहीं होंगी, हो भी सकती हैं, नहीं भी हो सकती है, इसलिए ये कंफर्म होगा, तो राइट आंसर डी होगा। फिर हमारा रीजनिंग आता है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, नब्बे का। नाइन्टी वन का क्या होगा? नाइन्टी। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि सामाजिक जागरूकता फैलाने तथा समाज में महिलाओं के उत्पीड़न को रोकने के लिए डायन प्रथा प्रतिषेध विधेयक कब बिहार में लाया गया? डायन प्रथा प्रतिषेध जो है विधेयक बिहार में कब लाया गया? उन्नीस सौ निन्यानवे में। राइट आंसर बी है। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार क्या था? पहला हैराड डोमर मॉडल, दूसरा पीसी महालनोबिस। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में सामुदायिक विकास के मुख्य निर्माता कहलाते हैं? तो कौन से निर्माता हैं दोस्तों? एस के डी है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका, सामुदायिक विकास के मुख्य निर्माता एस के डी, एस के डी है। भारत सरकार द्वारा नियुक्त तापस मजुमदार समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? यह किससे था दोस्तों? छः से चौदह वर्ष के, छः से चौदह वर्ष के वर्ग के सभी बच्चों को स्कूली शिक्षा व्यवस्था में शामिल करने से था, तो राइट आंसर बी है इसका। विशेष परिस्थिति में ग्राम पंचायत के एक तिहाई सदस्य के अनुरोध पर कितने दिन के अंदर बैठक बुलाना आवश्यक है? कितने दिन के अंदर? पंद्रह दिनों के अंदर। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका।
शिशुओं, शिशु के मतलब नवजात जो बच्चा जन्म लेता है उस समय कौन सी हड्डी नहीं होता है? कौन सा हड्डी नहीं होता है? यहाँ पे ऑप्शन बेसिस पे देखा जाए तो जानुका, जानुका को ही क्या बोलते हैं दोस्तों? पटेला, जो कहाँ पे होता है दोस्तों? टिबिया पटेला नामक यह जो होता है पैर में होता है और पटेला हाथ में भी होता है, ठीक है ना दोस्तों। अगला देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सा एक फूल का भाग है? फूल का भाग स्त्री केसर है, तो राइट आंसर सी है। अगला देखते हैं, नीचे वनीकरण के संबंध से कुछ कथन दिए गए हैं। वनीकरण देखिए, वनीकरण से बाढ़ को रोका जा सकता है, वनीकरण हमारे परितंत्र को संतुलित कर सकता है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? इसमें कथन में कौन सा सही है दोस्तों? एक और दो दोनों सही है। ये बाढ़ को रोकता है वनीकरण, और वनीकरण हमारे परितंत्र को संतुलित करता है। वन ज़्यादा लगाएंगे हमारा वातावरण सुरक्षित रहेगा। अगला देखें, सूर्य और चंद्रमा के द्वारा गुरुत्वाकर्षण के माध्यम से पृथ्वी को एक ही दिशा में खींचने के कारण क्या उत्पन्न होता है? इसके कारण क्या उत्पन्न होता है? बृहद ज्वार भाटा, तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। आवर्त सारणी के वर्ग एक के तत्व हैं, कौन से तत्व हैं दोस्तों? क्षार धातु है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, क्षार धातु है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? को बताना सही सुमेलित नहीं है, तो ये राइट आंसर डी वाला सही सुमेलित नहीं, नहीं तो सब सही सुमेलित है। देखिए, मेलाटोनिन यह निंद्रा को नियंत्रित करता है, इंसुलिन रक्त शर्करा को नियंत्रित करता है, ऑक्सीटोसिन स्तन ग्रंथि से दूध का निस्सरण करता है। अगला देखते हैं, किसी परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को दर्शाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? कौन से उपकरण का उपयोग किया जाता है? गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है दिशा को दर्शाने के लिए। अगला देखते हैं, फ़ारेनहाइट स्केल पर परम शून्य ताप का मान कितना होगा? फ़ारेनहाइट स्केल पर परम शून्य ताप का वैल्यू कितना होगा दोस्तों? परम शून्य का वैल्यू होगा माइनस चार सौ उनसठ दशमलव छः सात फ़ारेनहाइट होगा। जब हम आलू का छिलका उतारते हैं तो हम छिलके के रूप में उसे किसे उतारते हैं? पेरिडर्म को उतारते हैं ना, परित्वक को उतारते हैं, तो राइट आंसर ए होगा। वह विदिति, वह यह विदिति है कि कार्बन मोनोऑक्साइड का प्राणियों पर दुष्प्रभाव होता है। दुष्प्रभाव क्या चीज़ से होता है? इसके कारण CO2 परिवहन कम हो जाता है, CO2 नहीं O2 कम हो जाता है, ऑक्सीजन मतलब कम हो जाता है। अगला देखते हैं, यह वेन आरेखा है दोस्तों, यहाँ पे भी रीजनिंग। कागज शिल्प और कला के बारे में देखिए, कागज शिल्प कला के बारे में, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर बी होगा, क्योंकि कुछ शिल्प कला भी हो सकता है, कुछ कला शिल्प भी हो सकता है और कागज भी हो सकता है, तो इसलिए राइट आंसर बी होगा।
फिर सात भी सेम है दोस्तों। सी फलक के अपोजिट पूछा जा रहा है तो कैसे फाइंड करेंगे हम लोग? एफ से स्टार्ट करते हैं, इस फलक में देखते हैं एफ के बाद हम लोग क्या चलते हैं दोस्तों, क्लॉकवाइज है ना। क्लॉकवाइज कैसे, एफ के बाद सी है, उसके बाद ई आता है ना। अब यहाँ पे एफ, एफ के बाद फिर देखिए एफ यहाँ है, उसके बाद बी और डी। हमें चाहिए सी के फलक वाले, तो सी के अपोजिट में क्या आ रहा है, बी आ रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए अगला, यदि पूरब उत्तर पूरब बन जाता है तो पश्चिम का नाम क्या बदल जाएगा? यदि ये पूरब जो है हमारा अभी वर्तमान में, यह क्या बन जाता है, उत्तर पूरब, तो उत्तर पूरब ये है, यह बन जाता है, यानी कि यहाँ से ऐसे जा रहा है ना, यहाँ से ऐसे जा रहा है, तो हमें पश्चिम के बारे में बताना है, यानी पश्चिम, पश्चिम कहाँ हो जाएगा, इधर में आ जाएगा, ऐसे जा रहा है ना, तो यहाँ पे बन जाएगा दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका दक्षिण पश्चिम, राइट आंसर डी हो जाएगा। फिर रीजनिंग आता है दोस्तों, इसमें भी देखिए इसको ये लिखा जाता है, इसको ये लिखा जाता है, तो इसमें ट्रेन को क्या लिखा जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर सी होगा। 110 का देखिए इसका राइट आंसर डी होगा। इसमें फिल करना होता है कि टोटल कितना है दोस्तों, 21 पद है, इसमें आप फिल कर सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हम लोग का, ये भी रीजनिंग ही है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर जान लीजिए क्या होगा, इसका राइट आंसर सी होगा, है ना, नहीं बनाया जा सकता है, तो इसमें ओ आए हुए हैं, इसमें ओ नहीं है दोस्तों, डाउटर में है ना। फिर अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन, इसका राइट आंसर ए होगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए 113, यह भी दोस्तों रिलेटेड ही है उससे, रीजनिंग का ही है, है ना। तो 113 का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी होगा। 114 का जानिए क्या होगा राइट आंसर, डी होगा दोस्तों। जेड 26 है, ये 24 है, ये 22 है, यानी 20 आने वाला है, तो 20, और यहाँ 26 24 22, तो यानी 20, टी 20 पे पड़ता है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए 115 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा। 116 का देखते हैं, 116 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा सी होगा दोस्तों, राइट आंसर सी होगा। फिर देखिए 117, 117 का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। आठ बज के पैंतालीस मिनट दोनों घड़ी के बीच वाली मिनट के सुई के बीच का कोण लगभग कितना होगा दोस्तों, यह बताना है, तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा 117 का। 118 का क्या होगा दोस्तों, राइट आंसर सी हो जाएगा। के बड़ा है, इसमें स्वाभाविक बात है दिखाना है, एन से बड़ा है ना, तो एन देखिए इधर दोनों यह घुमा हुआ है, यानी के यहाँ पे स्वाभाविक बात है बड़ा है, तो राइट आंसर सी होगा ही होगा। फिर राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, एल यू होगा। 120 का देखिए, 120 का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, 120 का राइट आंसर हो जाएगा ए। केवल धारण एक ही निहित होगा इसमें, क्यों? ये क्वेश्चन पढ़िएगा तो पता चलेगा। जैसे कंपनी जेड का शुद्ध एवं प्राकृतिक शहद खरीदें, एक विज्ञापन है, तो कृत्रिम शहद तैयार किया जाता है, बिल्कुल सही है, ये एक ही निहित है, बस दूसरा पढ़िए नहीं, छोड़िए, राइट आंसर ए है। 121 में देखिए, किसी द्विमीय गति में तत्क्षणिक चाल जो है भी जीरो एक धनात्मक नियतांक है, तब निम्नलिखित में से कौन सा कथन अनिवार्यतः सत्य है? इसका राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। समान समय अंतरालों में समान पथ दूरियां तय की जाती है। अनुप्रस्थ तरंगे क्या है? अनुप्रस्थ तरंगे क्या है दोस्तों? अनुप्रस्थ तरंगे जो है, इन तरंगों में माध्यम के कण तरंगों के संरचन संचरण की दिशा के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं, ये अनुप्रस्थ तरंगे हैं। वर्तमान में CO2 का सांद्रण हमारे वायुमंडल में कितना है? तो कितना है दोस्तों? 290 ppm है। ZXA आवर्त सारणी के बारहवें वर्ग का सदस्य है। यदि एक अल्फा कण एक अल्फा कण उत्सर्जित करता है तो नया तत्व किस समूह का होगा? कैमा समूह का होगा? दसवें समूह का। रॉबर्ट हुक क्या चीज़ का खोज किए हैं? कोशिका का। मृत कोशिका का, जीवित कोशिका एंटोनी वॉन लीवेनहॉक खोज किए हैं। कब ये खोज किए हैं रॉबर्ट हुक? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में खोज किए हैं। कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। कवक के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्तों? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। प्रयोगशाला में ऑक्सीजन गैस बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अभिक्रिया प्रयुक्त की जाती है? कौन सा अभिक्रिया प्रयुक्त की जाएगी? तो राइट आंसर ए हो जाएगा। यह अपघटन अभिक्रिया है तथा ऊष्माशोषी प्रकृति की है। अगला देखिए, माइटोकॉन्ड्रिया के विलक्षण, माइटोकॉन्ड्रिया के विलक्षण कोशिकांग क्यों माना जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को विलक्षण कोशिकांग क्यों माना जाता है? तो इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें राइबोसोम और डीएनए होते हैं। जब किसी व्यक्ति को सर्दी जुकाम हो जाता है तब वह क्या नहीं कर सकता है? तो वह क्या नहीं कर सकता है? इत्र व अगरबत्ती का गंध में विभेद वो नहीं बता सकता है, मतलब उसमें अंतर नहीं बताएगा कि इत्र और अगरबत्ती का गंध कैसा है। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी सीधे धारावाही चालक में क्रमशः धाराएं I, two I, three I प्रवाहित करने पे आर दूरी पर स्थिर किसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्रों के परिणाम क्रमशः B one, B two, B three है, तो निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही होगा यह बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बी थ्री बड़ा बी टू उससे छोटा, बी वन उससे भी छोटा। मेंसर प्रभाव संबंधित है, किससे संबंधित है? डी से, अति चालक तो अति चालक से संबंधित है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। लिटमस विलयन डैश से प्राप्त होता है, लिटमस विलयन जो है यह प्राप्त होता है लाइकेन से।
वायरस एक सिस्टम मेमोरी में एम्बेडेड होते हैं, इसलिए यदि मूल वायरस हटा दिया जाता है तो इसे फिर से सक्रिय किया जा सकता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। रेसिडेंट। विद्युत तारों पर विद्युत रोधी पदार्थ की एक परत होती है। सामान्यतः उपयोग के लिए उपयोग में लाए जाने वाला यह पदार्थ कौन सा है? यह पदार्थ है पीवीसी है। तो राइट आंसर सी है। निम्नलिखित में से कौन सा भाग प्रकाश को मानव आंख में प्रवेश करने की सुविधा प्रदान करता है? कौन सा भाग है? कॉर्निया है। तो राइट आंसर बी है कॉर्निया। भूख लगने पर कोई व्यक्ति सर्वप्रथम उपयोग करता है अपनी क्या चीज़ का उपयोग करता है? ग्लाइकोजन का उपयोग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा नीचे दिए गए संबंध को सही तरीके से पूर्ण करेगा? यह रीजनिंग है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यान से पढ़ें। आपको कथन दी गई जानकारी को सच मानना है, भले ही सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से अलग प्रतीत हो, और फिर यह तय करना है कि कौन सा कथन निष्कर्ष प्रदत्त कथकों के तार्किक रूप से अनुसरण करता है। कुछ छात्र विद्वान हैं, कुछ विद्वान लड़कियां हैं, सभी लड़कियां साक्षर हैं। तो देखिए आइए इसको बनाते हैं। कुछ छात्र विद्वान है ना, तो कुछ छात्र जो है दोस्तों यह क्या है, विद्वान है ना। कुछ छात्र जो है यह विद्वान है, कुछ छात्र विद्वान है, कुछ विद्वान लड़कियां हैं, कुछ विद्वान जो है लड़कियां हैं, ठीक। सभी लड़कियां साक्षर, सभी लड़कियां जो है एजुकेटेड है। तो ऑप्शन पहला है, देखिए कुछ छात्र लड़कियां हैं, कुछ छात्र जो हैं लड़कियां हैं, बिल्कुल हो सकती हैं, क्योंकि यदि हम यहाँ पे करते तब हो सकती थी, तो ये राइट आंसर है पहला। दूसरा, कुछ विद्वान साक्षर हैं, कुछ विद्वान जो है साक्षर बिल्कुल नहीं, कुछ साक्षर विद्वान हो सकते थे, तो ये कट जाएगा। कुछ साक्षर, कुछ साक्षरों के छात्र होने की संभावना है, कुछ साक्षर तो छात्र कंफर्म होंगे ही होंगे, तो राइट आंसर होगा एक और तीन होगा। तो इसका राइट आंसर कौन है, एक और तीन। कुछ विद्वान साक्षर होंगे, ये ये गलत हो गया मेरे दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा ना, तो राइट आंसर डी हो गया इसका। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे भी निष्कर्ष वाला दिया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखिए सभी तालाब झील है, सभी तालाब जो है क्या है, सभी तालाब झील है, सभी तालाब जो है झील है, कोई नदी तालाब नहीं, कोई भी नदी जो है तालाब नहीं है, ठीक है। कुछ नदी, कुछ नदी जो है क्या है, झील नहीं, कुछ नदी जो है झील नहीं है, तो ऐसा ही फॉर्मेशन बनेगा। इसका राइट आंसर होगा क्या दोस्तों, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, या तो वन या तो तीन निष्कर्षण ही करेगा, वन या नहीं तो तीन।
अगला देखिए, रीजनिंग ही है दोस्तों, इसको आपको शब्दकोश के अकॉर्डिंग सीरीज में डालना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी होगा। 140 में देखिए, ये आकृति को पूरा करना है दोस्तों, यहाँ पे तो आप खुद पूरा कर सकते हैं ना। यहाँ पे देखिए, ऐसा कौन सी आकृति है ऐसे वाला, ऐसे वाला कौन सा आकृति है, तो ऐसे वाले तो सारे आकृति लगभग में आते, ये तो होगा नहीं, एक ये हो रहा है, एक ये, एक ये। अब जो है दोस्तों ये लास्ट ना होके बल्कि यहाँ से काटना है, तो ये तो होगा नहीं, ये भी होगा नहीं, यानी राइट आंसर डी हो जाएगा। नीचे दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं, त्रिभुज काउंट करना है दोस्तों इसमें, तो देखिए काउंट करते हैं हम लोग, ऐसे है पहले फॉर्मेशन मेरा, इसमें देखते हैं एक दो, दो फाइंड हुआ मेरा, फिर यहाँ से दो एक तीन एक ये चार, चार एक ये टोटल पाँच हो गया, पाँच पाँच यहाँ से काउंट कीजिए, छः एक सात एक ये टोटल आठ हो गया, आठ आठ अभी तक फाइंड हुआ है, आठ, और इधर एक काउंट कीजिए, ये हो गया नौ, और एक ये इधर कीजिए दस हो गया, और ये हो गया ग्यारह, और ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ से यहाँ तक का बारह हो जाएगा। टोटल आंसर हो जाएगा आपका कितना, बारह, ये हो गया मेरा, यहाँ पे हो गया बारह, और जो है दोस्तों यहाँ पे हो गया, ये हो गया तेरह, और यहाँ से हमारा निकल गया एक, ये चौदह, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फोर्टीन होगा। यहाँ नीचे दिए गए इसको मोड़ के बताना है दोस्तों, पेपर कटिंग है ना, तो इसका राइट आंसर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कैसे काटा गया है, इसको पहले फोल्ड किया गया, फिर इसको भी फोल्ड किया गया, तो ऐसे लिखा गया, यानी ये ऐसे है ऊपर पड़े तब इधर होना चाहिए, फिर जो इधर होना चाहिए वो किधर होना चाहिए दोस्तों, ये भी इधर ही होना चाहिए ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दोस्तों सी हो जाएगा, है ना, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं ना, कैसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, चारों इसका चेंज हुआ है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, इसमें बताना है कि ये जो है यह किससे रिलेटेड है, है ना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे जो ये फॉर्मेशन है, ऐसे देखिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको, ये जो फॉर्मेशन है यहाँ से देखिए ऐसे ऐसे आए ऐसे, ये फॉर्मेशन कहाँ मिल रहा है, इसमें मिल रहा है डी में। अगला आते हैं फोर्टी फोर, इसमें बताना अगला नेक्स्ट जो आने वाला है वो कौन सी आकृति होगी दोस्तों, अगली जो है डी आने वाली है ना, क्योंकि ये यहाँ पे है, फिर इधर आ गया, फिर इसके बाद ये यहाँ से दोस्तों एक गैप करके आया यहाँ पे, फिर एक गैप करेगा तो यहाँ पे आएगा, फिर एक गैप करेगा तो यहाँ पे आएगा, तो इसलिए यहाँ पे ये आ रहा है दोस्तों, तो राइट आंसर डी होगा। अगला देखते हैं हम लोग one forty five, one forty five का राइट आंसर हो जाएगा क्या, डी होगा, क्योंकि ये यहाँ पे था, फिर यहाँ गया, फिर ऐसे गया, है ना, ऐसे बदल रहा है ये जीरो का सिंबल, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ, फिर कहाँ दोस्तों, तो यहाँ पे आया है ना, ऐसे फॉर्मेशन हुआ। तो फिर यहाँ से कहाँ पे जाएगा दोस्तों, यहाँ से वह जाएगा, फिर से यहाँ जाएगा, फिर ऐसे, फिर ऐसे ही, ऐसे ही ना करेगा, फिर से वापस। अब फिर नेक्स्ट सेशन का हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन का।
यदि आज मंगलवार है तो आज से चौंसठवां दिन कौन सा दिन होगा? तो आज से चौंसठवां दिन कौन सा होगा दोस्तों? बुधवार होगा। यहाँ पे विकल्प दिया है, इसका क्या होने वाला है? इसका ये है, यानी इसका अपोजिट बताया है दोस्तों, तो इसका भी अपोजिट देख लेते हैं हम लोग क्या है। इसका अपोजिट 147 का हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। अगला देखिए, गणितीय चिन्ह को सही करके बताना है इसमें कि, कि कौन कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। फिर 149 का देखिए, इसमें भी असंगत आकृति को चयन करना है, कौन से उससे संगत नहीं है, तो ये बी इसका संगत नहीं है, क्योंकि ये यहाँ से दोस्तों, ये यहाँ से कहाँ पे जाएगा, यहाँ पे, फिर ऐसे ऐसे करके बढ़ेगा ना, ना कि एक ही बार यहाँ से ऐसे अपोजिट आ जाएगा ना, इस कारण ये गलत है। फिर 150 लास्ट आते हैं दोस्तों, ये एसएससी में बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। एम I S T का समूह पहचानना, एम एम कहाँ पे पड़ रहा है देखिए, इस ऑप्शन बेसिस पे आप देख सकते हो। पहला जो है एक चार है, एक यानी इसमें देखना है और चार यानी इसमें देखना है, तो एक और चार इसमें पहला एम आ रहा है, ठीक है। फिर क्या चाहिए, आई चाहिए हमें, एट और नाइन बोल रहा है, एट यहाँ पे हमें और नाइन यहाँ पे है, एट और नाइन को देखिए आई ये भी मिल रहा है हमें। अब एस चाहिए, एस के लिए क्या है, डबल टू लिया है, तो यहाँ टू भी है, यहाँ पे भी टू है, तो इसका भी हमें मिल रहा है दोस्तों, एस मिल रहा है। अब चाहिए टी, टी के लिए डबल एट लिया है, क्या डबल एट में देखिए एट यहाँ पे है, एट यहाँ पे है, तो ये मिल रहा है नहीं, ये टी नहीं मिल रहा, तो यानी ये राइट आंसर नहीं होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा, है ना। तो आशा है दोस्तों ये वीडियो पसंद आएगा, फिर अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन लेके आएंगे।